Sharad Purnima. दोस्तों, Sharad Purnima जिसे कोजागरी पूर्णिमा व दास पूर्णिमा भी कहते हैं, हिंदू पंचांग के अनुसार अश्विन मास की पूर्णिमा को Sharad Purnima कहते हैं। ज्योतिष के अनुसार पूरे वर्ष में केवल इसी दिन चंद्रमा सोलह कलाओं से परिपूर्ण होता है। हिंदू धर्म में इस दिन कोजागर व्रत माना गया है। इसी को कौमुदी व्रत भी कहते हैं। इस दिन श्री कृष्ण ने महारास रचाया था। मान्यता है इस रात्रि को चंद्रमा की किरणों से अमृत झड़ता है, तभी इस दिन खीर बनाकर रात भर चांदनी में रखने का विधान है। Sharad Purnima 2023 की सभी पूर्णिमा तिथियों में Sharad Purnima सबसे महत्वपूर्ण मानी गई है। मान्यता है यह पूरे साल में एकमात्र दिन होता है जब चंद्रमा अपनी सोलह कलाओं के साथ निकलता है। मान्यता है कि सोलह कलाओं का संयोजन एक आदर्श व्यक्तित्व का निर्माण करता है। भगवान श्री कृष्ण को सोलह कलाओं से परिपूर्ण अवतार माना जाता है। ऐसे में इस दिन चंद्रदेव की पूजन करना बहुत महत्वपूर्ण है। कई जगहों पर Sharad Purnima को कोजागरी पूर्णिमा के नाम से भी जानते हैं। Sharad Purnima पर खीर क्यों बनाई जाती है? Sharad Purnima पर चंद्रमा से निकलने वाली किरणें अमृत समान मानी गई हैं। यही वजह है कि उस दिन चंद्रमा की रोशनी में खीर को रखा जाता है ताकि इसमें चंद्रमा की किरणें पड़े और अमृत का प्रभाव हो सके। मान्यता है कि इस दिन चंद्रमा की रोशनी में खीर रखने के बाद उसका सेवन करने से माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती है। Sharad Purnima पूजा विधि। पूर्णिमा के दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान कर लें। इस दिन पवित्र नदियों में स्नान करने का बहुत अधिक महत्व होता है। आप नहाने के पानी में गंगा जल डालकर स्नान भी कर सकते हैं। अगर आपके पास कहीं नदी या कहीं सरोवर में जाने का समय नहीं है तो नहाते समय सभी पावन नदियों का ध्यान कर लें। नहाने के बाद घर के मंदिर में दीप प्रज्वलित करें। अगर संभव हो तो इस दिन व्रत भी करें।
इस बार Sharad Purnima के दिन साल का अंतिम चंद्र ग्रहण भी लगने वाला है। अश्विन पूर्णिमा के दिन Sharad Purnima होती है। इस साल Sharad Purnima 28 अक्टूबर दिन शनिवार को है। Sharad Purnima को रास पूर्णिमा भी कहते हैं। मान्यता है कि भगवान श्री कृष्ण ने राधा रानी और गोपियों के संग Sharad Purnima की रात महारास रचाया था। Sharad Purnima को व्रत रखकर पवित्र नदियों में स्नान करते हैं और उसके बाद अपनी क्षमता के अनुसार दान करते हैं। सत्यनारायण भगवान की पूजा करते हैं और कथा सुनते हैं। इससे घर में सुख, शांति और समृद्धि आती है। Sharad Purnima की रात माता लक्ष्मी और चंद्रमा की पूजा होती है। धन और वैभव की प्राप्ति के लिए माता लक्ष्मी से जुड़े ज्योतिष उपाय किए हैं, लेकिन चंद्र ग्रहण के सूतक काल के कारण रात में चंद्रमा और लक्ष्मी जी का पूजा हम कैसे करेंगे? काशी के ज्योतिषाचार्य चक्रपाणि भट्ट से जानते हैं कि हम इस बार Sharad Purnima पर लक्ष्मी पूजा और ज्योतिष का उपाय और मुहूर्त क्या होगा। पूर्णिमा तिथि 28 अक्टूबर को सुबह चार बजकर सत्रह मिनट से प्रारंभ होगी और 29 अक्टूबर को सुबह एक बजकर तिरपन मिनट पर समाप्त होगी। उदया तिथि में पूर्णिमा 28 अक्टूबर को मनाई जाएगी। Sharad Purnima पर लगेगा साल का आखिरी चंद्र ग्रहण। 2023 का आखिरी चंद्र ग्रहण 28 अक्टूबर 2023 शनिवार को लगेगा। ग्रहण 28 अक्टूबर की मध्य रात्रि एक बजकर छः मिनट पर प्रारंभ होगा और दो बजकर बाईस मिनट पर समाप्त होगा। यह चंद्र ग्रहण भारत में नजर आएगा, जिसके चलते इसका सूतक काल भी मान्य होगा। चंद्र ग्रहण का सूतक काल नौ घंटे पूर्व प्रारंभ होगा। Sharad Purnima के दिन चंद्रोदय का समय। Sharad Purnima के दिन चंद्रोदय शाम पाँच बजकर बीस मिनट पर होगा। Sharad Purnima पर लक्ष्मी पूजन का मुहूर्त। Sharad Purnima के दिन माँ लक्ष्मी की पूजा का विधान है। इस साल Sharad Purnima पर लक्ष्मी पूजन के कई मुहूर्त बन रहे हैं, जानें। शुभ उत्तम मुहूर्त सात बजकर चौवन मिनट से नौ सत्रह ए एम तक है। सामान्य मुहूर्त बारह बजकर पाँच पी एम से एक बजकर अट्ठाईस पीएम तक है। लाभ और उन्नति मुहूर्त एक बजकर अट्ठाईस पीएम से दो बजकर बावन पीएम तक है। अमृत मुहूर्त सर्वोत्तम मुहूर्त दो बजकर बावन पीएम से और चार बजकर सोलह पीएम तक है। लाभ उन्नति मुहूर्त पाँच बजकर चालीस पीएम से सात बजकर सोलह पीएम तक है। शुभ उत्तम मुहूर्त आठ बजकर बावन पीएम से दस बजकर उनतीस पीएम तक है। दोस्तों, इस दिन Sharad Purnima के दिन खीर जब चांदनी में आप रखें तो उसको प्रसाद के रूप में पूरे घर को, घर में आने वाले मेहमान को भी आप इसका प्रसाद दें। ये हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है। तो दोस्तों, आई होप आपको ये जानकारी बहुत ही अच्छी लगी होगी। दोस्तों, आपको ये जानकारी कैसी लगी आप हमें कमेंट ज़रूर करें और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन को भी प्रेस करें। इससे आपको काम की वीडियो और नई जानकारी आपको तुरंत मिल जाएगी सबसे पहले। और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करें। Thank you so much, धन्यवाद। जय माता दी।